इस वक्त गाजा के दक्षणुरी इलाके खान यूनिस में इसराइल गोली बारी कर रहा खान यूनिस के अंदरूनी हिस्से में इसराइली फोर्स के टैंक और तो भी कहर ढार है इसके पहले इसराइल ने खान यूनिस में रहने वाले लोगों को जगे खाली करने का आदेश दिया था लेकिन इन लोगों का सवाल है कि जब वो उत्री घासा में थे तो महाँ से निकाले गए अब दक्षिरी गाजा से भी निकाला जा रहा है फिलिस्तिनियों का सवाल है वो आखिर जाएं तो जाएं कहां अर्रा बारूर बन चुका है इस्रैली डिफेंस फोर्स के टैंक मौत बनकर बरस रहे हैं आती जाती हर सांस के साथ मौत नत्थी हो चुकी है अब कब किसकी बारी आ जाए लोग सह में हुए हैं तुबके हुए हैं ना खाने को अनाज है ना पीने को मैस्सर पानी हम मरना चाहते हैं लेकिन हम जीना जारी रखते हैं हम ठक चुके हैं आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं इन दस महीनों में हमारी उमर दोगुनी हो गई है आफत और बेबसी 21 लाग फिलिस्तीनियों का गला धोट रही है जो इस्रैली हमले में मारे गए हैं जो मलबे के नीचे दफन हो गए और जो बच गए तीनों के बीच फ़र्क करना मुश्किल हो गया है लोग पीमारियों से पीडित हो रहे हैं शरीर पर चक्ते होग आते हैं अब फिर से इस्रैली डिफेंस फोर्स का फर्मान हुआ है खान योनुस खाली करो आपको याद होगा उत्तरी घाजा से लोगों को कहा गया कि दक्षणी घाजा में शिफ्ट करो खान योनुस दक्षण में ही है अब यहां से कहा जा रहा है जगा खाली करो जाएं तो कहा ज जा रहा है कि खान योनस में अब तक 100 से जादा लोग मारे जा चुके हैं यही नहीं कितने इमारतों के मलबे में दब गए इसकी मुकमल जानकारी नहीं हाँ जो जखमी है जो जिन्दा बजपाएं है उनकी तादाद भी 200 के पार पहुंच चुकी है और अब ताजा हमले की जिसमें 30 लोगों की मौत हो गई है जिसमें बच्चे भी शामिल है खान योनस के हमले में 30 लोग मारे गए हैं अब इस्रैली फोर्स का कहना है कि खान योनस में ताजा हमले करने जा रही है जिसमें मुआसी का वो इलाखा भी शामिल है जहां विस्थापित लोगों को बसाय यूएम की एक रिपोर्ट के मुताबिक पिछले चार दिनों में खान यूनुस से करीब एक लाख असी अजार लोग बिस्तापित हो चुके हैं। दर बदर फिलिस्तीनियों के लिए कोई भी जगे महफोज नहीं क्योंकि यहां हमास के आतंकी छुपे हुए हैं। आतंकवादी यूमन शील्ड का इस्तिमाल कर रहे हैं। यह कोरी तलील है या इसमें सचाई हैं। इसकी पुष्टी करपाना मुश्किल है। बस तस्वीरे देखकर यह इसका अंदाजा लगाया जा सकता है। घाजा के दो मुक्ष संगतन हमास और इस्लामिक जिहाद की तरफ से संचालित एक टेलिग्राम चैनल ने कहा है कि उनके लड़ाके खान यूनुस के पूरू में इस्रेली सैनिकों के साथ मशीन गनों, मोटारों और टैंक रोधी हत्यारों के साथ भीशन लड़ाई कर रहे ह हमास के पास खोने के लिए कुछ नहीं बचा है, हमास फुल एंड फाइनल जंग लड़ रहा है और इस लड़ाई के बीच दुनिया से इस्रेल के खिलाफ मदद वाली सहानु भूती की भी दरकार रखता है हमास के कंट्रोल वाले फिलिस्तिनी स्वास्त मंत्राले के अधिकारियों के मताबे हमास इसरेल युद में कम से कम 49,175 लोग मारे गए हैं और 90,403 लोग घायल हुए हैं साथ अक्टूबर को हमास के नेत्रित वाले हमलों में इसरेल में मरने वालों की संख्या 1149 होने का अनुमान है जबकि करीब 141 लोग अभी भी घाजा में बंदी हैं हर हमले में जब आम फिलिस्टीनी मारे जाते हैं इसरेल के प्रधान मंत्री ब्यनमिन नेतन्याहु दोराते हैं कि वो युद्ध विराम के लिए तो रड़ी हैं लेकिन हमास पहले बंदकों को रिहा करे हमास इसरेली बंदकों को हत्यार की तरह इस्तिमाल कर रहा है इन दूसरी वज़े है कि अमेरिका से मिल रही इसरेल को मदद बिना अमेरिकी मदद के इसरेल का फिलिस्तीन से युद्ध करना तो आसान है लेकिन यमन के हुथी लिबनान के हिजबुल्ला और उससे भी आगे इरान से टकरा पाना मुश्किल है लेहाजा नेतनियाहू अभी से ये सुरक्षित करना चाहते है